Hello students, welcome back to the CBSETPOINT. ये हमारा थर्ड लेक्चर होगा आज chemical reaction and its equation का। स्पेशली आज इस रिएक्शन में, इस चैप्टर में, आज के टॉपिक में हम देखेंगे कि किस तरह से इक्वेशन या फिर किसी एक रिएक्शन को हम बैलेंस करते हैं बाई एनसीईआरटी मेथड। एनसीईआरटी ने जो सात तरीकों में दे रखा है, सात स्टेप्स में, तो वो आज हम स्टेप्स देखेंगे। हम लास्ट में कंक्लूड करेंगे कि किस तरह इसको हम जल्दी से भी कर लें। फिलहाल हम देखते हैं इसके स्टेप्स के बारे में, स्टेप्स में क्या कहता है एनसीईआरटी। जैसा कि स्टेप्स में हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि देखो फर्स्ट स्टेप में कहता है कि टाइप ऑफ इक्वेशन जो भी है उसको पहले बॉक्स में बंद कर लो, जितनी भी, ए, जितने भी कंपाउंड यूज हो रहे हों, ठीक। सेकंड स्टेप में कहता है कि लिस्ट बनाओ कौन-कौन से एलिमेंट हैं उसमें प्रेजेंट हैं और कौन-कौन से उसमें अनबैलेंस्ड हैं। इतनी बात क्लियर है क्या? देखो इसमें तीन एलिमेंट हैं, आयरन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। आयरन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, इतनी बात है, क्लियर है क्या? देखो एलएचएस में मतलब कि रिएक्टेंट में एक आयरन है, प्रोडक्ट में तीन आयरन है, रिएक्टेंट में एक, प्रोडक्ट में तीन, मतलब कि आयरन अनबैलेंस्ड है, आयरन को बैलेंस करना होगा। रिएक्टेंट में हाइड्रोजन दो हैं, रिएक्टेंट में हाइड्रोजन दो हैं, प्रोडक्ट में भी हाइड्रोजन दो हैं, इसका तो बैलेंस है। ऑक्सीजन रिएक्टेंट में एक है और प्रोडक्ट में ऑक्सीजन चार है, मतलब ऑक्सीजन में अंतर है और आयरन में अंतर है, मतलब इन्हीं दोनों को हमें बैलेंस करना पड़ेगा। थर्ड स्टेप क्या कहता है कि इट इज ऑफन कन्वीनियंसी, कन्वीन, क्या कन्वीनियंट है क्या, किसको स्टार्ट करना, किसको बैलेंसिंग को किसी हायर से। जैसे हम सेलेक्ट करते हैं एफ ई थ्री ओ फोर, मतलब कि compound that contains the maximum number of atom, ऐसा कंपाउंड जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम हो, इट मे बी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, वो चाहे रिएक्टेंट हो सकता है चाहे प्रोडक्ट हो सकता है। In that compound select the element which has maximum number of atom. और मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम किसका है, आप सभी को पता है मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम उसमें कौन सा है, ऑक्सीजन का है। Maximum number of atom oxygen का है, तो देखें maximum number of atom oxygen का है तो हम ऑक्सीजन को सबसे पहले बैलेंस करेंगे, ठीक है। चलो देखो oxygen initially oxygen LHS बोले तो रिएक्टेंट में ऑक्सीजन कितना है, ऑक्सीजन रिएक्टेंट में एक है और प्रोडक्ट में ऑक्सीजन कितना है, चार है। तो हम क्या करेंगे, बैलेंस करने के लिए इसको चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, बोले तो वन इंटू फोर हो जाएगा अपना कितना, फोर, और इधर प्रोडक्ट में तो चार था ही, तो रिएक्टेंट मतलब बोले तो, बोले तो एल एच एस बराबर हो गया किसके, आर एच एस। इतनी बात क्लियर है क्या? चलो next, to equalize the number of atom in atom it present in the remembered that we cannot alter the formula. हमें फॉर्म ऐसा बैलेंस करना है कि फॉर्मूला को हम ना छेड़छाड़ कर पाएँ और फिर भी सबको बैलेंस करें। अब देखें एच टू ओ हमारे पास है, वाटर, वाटर देखो H two O, H two O है तो हमें एच टू ओ को आगे चार मतलब कि कोफिशिएंट चार लिखना है। कोफिशिएंट चार लिखने का मतलब इसका stoichiometry जो हम चार लिखेंगे तो इससे क्या होगा, ये जो हाइड्रोजन का जो मॉलिक्यूल है तो फोर इंटू टू मतलब कि हाइड्रोजन एट हो जाएगा और ऑक्सीजन चार हो जाएगा। तो देखें तो इसी तरह इधर हम लिख दिए चार, तो देखो हाइड्रोजन कितना हो गया, four into two hydrogen reactant में आठ हो गया, ऑक्सीजन चार हो गया। अब इधर इसमें देखें ऑक्सीजन यहाँ भी चार है, रिएक्टेंट में भी चार, प्रोडक्ट में भी चार, ऑक्सीजन बैलेंस। हाइड्रोजन देखो इधर टू है उधर एट है, तो इधर भी फोर लगा देंगे stoichiometry, तो इधर भी हाइड्रोजन कितना हो जाएगा आठ। इतनी बात क्लियर है क्या? देखिए नेक्स्ट स्टेप देखिए अपना स्टेप नंबर चार क्या कहता है। स्टेप नंबर चार क्या कह रहा है देखें, स्टेप नंबर चार कह रहा है कि अब बचा अपना क्या, अब बचा अपना Fe बोले तो आयरन और hydrogen atom still not balanced, pick up any these elements to produce proceed. देखो अब हम हाइड्रोजन पहले देख लेते हैं जो कि हमने वैसे ही बता दिया था, अब इसके हिसाब से देखिए हाइड्रोजन इनिशियली रिएक्टेंट में बोले तो एलएचएस में आठ थे, ठीक है, और प्रोडक्ट में हाइड्रोजन कितने थे, कितने हैं दो। तो हमें क्या करना पड़ेगा, आठ बनाने के लिए दो को चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर इंटू टू हो जाएगा अपना एट, और रिएक्टेंट में भी एट हो जाएगा और प्रोडक्ट में भी एट हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है क्या? चलो अब अपनी इक्वेशन क्या बनी, F E plus four H two O gives F E three O four और फोर एच टू ओ। देखो फोर एच टू, देखो एक एफ ई रिएक्टेंट में, प्रोडक्ट में तीन एफ ई, मतलब एफ ई अभी भी क्या है, अनबैलेंस्ड। एफ ई अभी भी किस तरह से है, अभी भी एफ ई अनबैलेंस्ड है। इतनी बात क्लियर है क्या? देखो हाइड्रोजन में मतलब चार हाइड्रोजन, आ, चार दूनी आठ, आठ हाइड्रोजन किधर हैं, रिएक्टेंट में आठ हाइड्रोजन हैं। क्लियर है क्या? और प्रोडक्ट में भी देखो चार दूनी आठ बोले तो आठ हाइड्रोजन है। ऑक्सीजन चार है रिएक्टेंट में, प्रोडक्ट में भी ऑक्सीजन कितना है, प्रोडक्ट में भी ऑक्सीजन चार ही है और रिएक्टेंट में भी चार ही है। इतनी बात क्लियर है क्या? मतलब कि अब सिर्फ बचा अपना क्या, आयरन बैलेंस करना बचा, आयरन को बैलेंस करेंगे हम। फिफ्थ स्टेप में क्या कह रहा है देखो, फिफ्थ स्टेप कह रहा है कि examine the above equation and pick up the third element which is not balanced. Third atom हमें जो मिला वो हमें मिला आयरन, जो कि बैलेंस्ड नहीं था। तो आयरन हम इनिशियली में, इनिशियली आयरन रिएक्टेंट में कितना था, एक था, और प्रोडक्ट में कितना था आयरन, तीन था। तो हमें एक से तीन बनाने के लिए क्या करूं, एक को मल्टीप्लाई कर दो थ्री से, तो ये बनेगा अपना थ्री रिएक्टेंट में, और प्रोडक्ट में तो थ्री था ही, मतलब कि आयरन बैलेंस हो गया। तो देखो आयरन के आगे stoichiometry बोले तो कोफिशिएंट लगा दिया तीन, three F E plus four H two O gives Fe3O4 plus 4H2। इतनी बात क्लियर है? अब देख लो सारे बैलेंस हैं कि नहीं, देख लो। चलो स्टेप फोर में कह रहा है फाइनली चेक कर लो। देखो तीन एफ ई कितना इधर किधर है, एल एच एस में बोले तो रिएक्टेंट में तीन एफ ई हैं और प्रोडक्ट में देखो प्रोडक्ट में भी तीन एफ ई हैं और चार दूनी आठ हाइड्रोजन कितने किस किधर हैं, आठ हाइड्रोजन रिएक्टेंट में हैं, आठ हाइड्रोजन रिएक्टेंट में हैं। एक सेकेंड, देखो आयरन कितने, तीन, किधर रिएक्टेंट में, प्रोडक्ट में आयरन कितने, तीन, चार दूनी आठ हाइड्रोजन किधर हैं, रिएक्टेंट में, चार दूनी आठ हाइड्रोजन किधर हैं, प्रोडक्ट में, चार ऑक्सीजन किधर है, रिएक्टेंट में, चार ऑक्सीजन किधर है, प्रोडक्ट में भी। सारी इक्वेशन बैलेंस हो गई, सारी रिएक्शन बैलेंस हो गई क्या, सारी रिएक्शन बैलेंस हो गई, सारी रिएक्शन बैलेंस हो गई। तो अब देखो सतवां स्टेप क्या कहता है, ध्यान से सुने। सतवां स्टेप कहता है कि, अच्छा पहले इसको चलो देख लो, सतवां स्टेप क्या कहता है, देखो सतवां स्टेप क्या है, देखो सतवां स्टेप कहता है कि राइटिंग सिंबल, क्या कह रहा है, writing symbol of physical state, carefully examine the above balanced equation, does this equation tell us anything about the physical stage of each reactant product। मतलब कह रहा है कि सारे प्रोडक्ट, सारे एलिमेंट के फिजिकल स्टेट को लिखना क्या बताता है कि उनमें कौन से फिजिकल स्टेट में चेंज हुआ है। No information has been given in this equation about their physical state. To make the chemical equation more, in, more informative, the physical state of the reactant and product are mentioned along with their chemical formula. The gaseous, liquid, aqueous and solid state of the reaction and product, reactant and product are represented by the notation G for gas, L for liquid, aqueous, A for AQ for aqueous and S for solid respectively. The word aqueous is written if the reactant and product is present as in solution in water, as in solution in water. The balanced equation क्या बनेगी देखो, आयरन सॉलिड में है तो एस लिख दिया, स्मॉल एस, वाटर या गैसियस में है मतलब कि स्टीम वाटर है तो जी लिख दिया, F E three O four solid में है तो स्मॉल एस लगा दिया, एच टू गैस में है तो जी लगा दिया। इतनी बात क्लियर है क्या? चलो अगर इतना क्लियर है तो देखो कह रहा है कि note that the symbol G, G के लिए बोल रहा है, ध्यान से देखें। चलो कह रहा है कि नोट दैट, नोट करें कि Symbol G used for the H2O to indicate that this reaction, that in this reaction water is used in the form of steam. Liquid water में जी लगाना, वाटर वैसे नॉर्मली लिक्विड स्टेट में होता है, एल लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे जी लगाया गया है। क्यों? क्योंकि वाटर यहाँ पे स्टीम वाले कंडीशन में लिया गया है, इसलिए स्मॉल जी लगाया। देखो usually physical states are not included in the chemical equation unless, generally physical state को Chemical Reaction में मेंशन नहीं करते हैं जब तक, अनलेस जब तक it is necessary to specify them, जब तक उसे बताने के लिए कहा ना जाए। Sometimes the reaction condition such as temperature, कभी-कभी कुछ ऐसी कंडीशन पड़ जाती है जहां पे temperature, pressure, catalyst etcetera for the reaction are indicated above and below the arrow. अब इसमें एक टर्म आता है अपना क्या, कैटलिस्ट। कैटलिस्ट का काम यह है कि ये किसी भी reaction को बिना उसमें इन्वॉल्व हुए उसके रेट ऑफ reaction को बढ़ा भी सकता है, घटा भी सकता है। अगर यही रेट ऑफ reaction को बढ़ाएगा तो इसी को बोलते हैं पॉजिटिव कैटलिस्ट, अगर घटाएगा तो इसी को बोलते हैं नेगेटिव कैटलिस्ट। इतनी बात क्लियर है? चलो देखो कौन कौन सी reaction, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड एक तरह का गैस है जहरीली, उसकी reaction हुई दो हाइड्रोजन के साथ, किसने 340 एटीएम बोले तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बनेगा क्या, C S three O H liquid बोले तो मिथनॉल, जहरीली दारू। सेकेंड अपनी फेवरेट reaction आप सभी की photosynthetic reaction, six C O two aqueous form में बने, बने और प्लस बारह H two O in the presence of sunlight और क्लोरोफिल के बनाएगा C six H twelve O six aqueous form में बोले तो ग्लूकोज है ये अपना, सिक्स ओ टू छः ऑक्सीजन और सिक्स एच टू ओ बनाएगा। देखो कहने का मतलब है कि जब ये मांगा जाए, रिक्वायरमेंट होगी तभी लिखा जाएगा, तभी स्पेसिफाई होगा, बट ये जरूरी नहीं है इसके फिजिकल स्टेट को आप लिखें ही जब तक उसे कहा ना जाए, unless it is be told. इतना क्लियर है क्या आप सभी को? अगर इतना क्लियर है तो याद रखिएगा आप सबके लिए एक होमवर्क है, इन क्वेश्चंस को, इन टेक्स्ट क्वेश्चन को आप जरूर ट्राई करें। देन हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे टाइप्स ऑफ Chemical Reaction। याद रखिएगा इस लेक्चर को हम छोटा रखें, 14 या 15 मिनट के अंदर ही रखे हैं। क्यों? क्योंकि ये स्पेशली थी हमारे किसके लिए, किस तरह बैलेंस करें reaction को, रिएक्शनों को बैलेंस करना सीखने के लिए हम ये करवाए थे। बाकी ये क्वेश्चंस आपके लिए होमवर्क हैं। नेक्स्ट टर्न पे यानी कि नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे, इन्हीं आते ही इन क्वेश्चंस का सोल्यूशन देखेंगे। देन हम स्टार्ट करेंगे अपना क्या, टाइप्स ऑफ Chemical Reaction, कि Chemical Reaction के कितने टाइप्स होते हैं। टिल देन इसी तरह आप लोग बने रहिए हमारे वीडियो पे और देखने के लिए थैंक यू। बाकी आपको अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। Thank you so much.